आम जनता से जानेंगे कि आखिरकार 2022 में वो किसे लखनाउ भेजेंगे क्या कहेंगे बाई साब आप किसे 2022 में लखनाउ भेजना चाहेंगे? बीजेपी、बीजेपी को भीजने के पीछे कोई वजय है कि स्रिफ आजसे पीजेपी को भेज देख वजय है कांति सारी वजफ जो पहले नहीं हुदुआ, और जो run- only please पहले Jahren सरकार कांग्रेस की उन में एक राम मंदर can कैसलों हां इक आयोत्या दो खरता के वो वीजेबी सरकार ने राम मंदिर करके दिखाया है तो तेट स्वाइए आई सपोर्ट वीजेपी लेकिन माता जी आप बताईए आप इस सरकार के कामकास से खुस हैं? नहीं खुस हैं जहाँ सरकार थे हम खुस हैं आप बताईए भाई साब 2022 में आप किसे लखनों बेजेंगे? योगी जी को योगी जी को क्या है गुंडागर्दी बंद हो गई शमाल में सब अच्छा चलना है बैन जी आप बताईए क्या आप अपने आपको योगी सरकार में सुरच्छित महसूस करती हैं और पूरी तरह तो नहीं पर हाँ जो यूपी में गुंडागरी और चोरी चकारी छेड़ा खानी थी वो काफी बंद हो चुकी है अपने आपको पूरी तरह सुरच्छित नहीं महसूस करती हैं लेकिन फिर भी काफी ज्यादा राहत है जी उसे समर्थ हुआ है यह जो महिलाएं हैं वो भी देवाकी से अपनी बात को रख रही है वाई साथ तोड़ा सामान अगर किनारे कर लें तो हम भी आप से बात कर लें पताईए 2022 में आप किसे लखनौ भेजेंगे योगी जी जाएंगे पक्का है पक्का सर्थ कोई सक्सुभा नहीं है मता जी आप बताईए 2022 में किसको आप लखनौ भेजेंगी क्योंकि आपने तो कई चनाओ देखें हैं कई उतार चणाओ भी देखें है योगी जी जाएंगे योगी जी के नाम इतना खुसा है योगी जी के नाम पताईए योगी जी की जोड़ी आपको परफेक्ट लग रहे हैं बढ़ी है बढ़ी है अब जरा मेंगाई तो बढ़ गई थोड़ी तो जरा वैसा हो गया इंसानों गरीमों को भत परेसा नहीं हो गई नहीं तो भी जनता जनारता नहीं आपी तो चुनेंगे आप ही जैसे लोग चुन करके लखनों भेजेंगे योगी जी को इसको बेज़रा है योगी जी को योगी जी को कहें है इतनी देरी लगा रहा रहे थे कि कौन जाएगा क्या बता दो दे को योगी जी जाएंगे आपकी तरब से बिल्कुल फाइनल है क्योंकि महिलाओं की सुरच्छा इस प्रदेश में सबसे बड़ा मुद्दा है और आप बनाइए आप तो एक इस्टुडेंट भी लग रहे हैं तो क्या लगता है आपको सुरच्छा बेहतर है पहले की सरकारों से पहले से बहतर है पहले से बेटर है क्या लगता योगी सरकार फिर से आनी चाहिए हां जब तक कोई और बैटर नहीं आ जाता और बायव क्या कहेंगे आपके पास कोई option है क्या आपके पास ही option नहीं है नहीं मेरे पास यह option है कि योगी सरकार ठीक है मोदी सरकार अच्छी है लेकिन महंगाई के कारण गरीब आदमी की उसकी कमर तोड़ दी गई है जो रसोई सेलेंडर जो पीछले 3-4 सार पहले जो 390-80 का मिलता था वो 900 रुपे का मिलता है जो गरीब आदमी गाओं में रह रहा है जिनको सिलेंडर मिल रहा है वो पहले 500 रुपे जुटाने में उनको बहुत कड़ी रहती थी अब वो 1000 रुपे एक साथ कहां से लेका आएगा अंकल जी आप बताईए 2022 में आप किसे लखनों भेजने की सोच रहे हैं जाएंगे तो योगी जी बट ऑप्शन कोई है नी विवक्षाही नी क्या करेंगी पब्लेक बेंगाई भी सेहन कर रही है नेता ही नहीं है कोई मुद्दा ही नहीं है आप बताईए ना वबेसी अलग अपनी टैंक अलाएंग अखली शाद हो अपनी बैंजी की कुछ है यह दूखन कोई बचता है कोई आप्शन नही यह यूए में सिवाए लिवक्षाही नहीं अब आप बताईए बैंजी आप साहिम तहाइंसे योजकि नजर में कोई नहीं है यह हो पीदेया बदमा तो यह लगता कि दिन्यक्रिश्चाही कम नहीं हो रही है लंसा तो जारे जिन कि कि यहीं अधिक यह निखिए यह यह दो अजार बाइस कचुना घर में दो बातें हैं आप कह रहे हो ऑपसन नहीं है वह कहरे महिंगाय की मारत रख़ान है आप बताए बैन जी 2022 में आप कसे लखनों भेज रही है योगी जी को चलिए आप युवां है यूअ क्या सोचते है 2022 को लेकर के आप कि योगी जी को भेज़ो कि योगी जी जी को भेजा